Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So guys, इसके पहले vlog में देखा कि हम travel कर रहे हैं, तो यहाँ पे मैं संतरागाछी पहुँच चुकी हूँ। संतरागाछी हावड़ा में है। तो यहाँ पे मैं संतरागाछी पहुँच चुकी हूँ और यहाँ पे आनंद प्रीपेड टैक्सी का जो बूथ है, यहाँ पे टोकन लेने के लिए प्रीपेड टैक्सी के लिए लाइन में लगे हुए हैं, ताकि हम यहाँ से सियालदा रेलवे स्टेशन जा सके, क्योंकि हमारी जो नेक्स्ट कनेक्टिंग ट्रेन है वो सियालदा के लिए है, सियालदा से है। और यहाँ पे देखिए हमें टैक्सी मिल चुकी है और शानवी देखिए कितना एंजॉय कर रही है ये टैक्सी की जो का जो ड्राइव है वो बहुत अच्छे से इंजॉय कर रही है। और गाइस फाइनली मैं रिवील कर ही देती हूँ कि मैं कहाँ जाने वाली हूँ। सो गाइस मैं जा रही हूँ अपने मायके, अपनी मम्मी के घर। समर वेकेशंस में मैंने सस्पेंस बना रखा था। यहाँ पे मैं सियालदा के लिए निकल चुकी हूँ और बहुत ही कम टाइम में हम सियालदा पहुँच गए थे। और यहाँ पे देखिए ये कोई न्यू ब्रिज बना है हावड़ा ब्रिज के जैसा, और ये मतलब ओरिजिनल हावड़ा ब्रिज के जैसा तो नहीं है, बट ये हाँ ये जो न्यू ब्रिज बना है ये भी काफ़ी अच्छा है। और आगे देख सकते हैं इसका लुक कितना अच्छा है। और यहाँ पे ना मैं बिल्कुल एग्जॉस्ट हो चुकी हूँ, थक हार चुकी हूँ, इतनी थक गई हूँ ना, इतना लंबा सफ़र हो जाता है ना कि मेरा बिल्कुल भी अब मतलब सफ़र करने का मन नहीं कर रहा था। बट कोई नहीं, ये हमारा लास्ट ट्रेन है, हमें तीन तीन ट्रेन बदल के आना पड़ता है, चाहे मायके जाओ चाहे ससुराल जाओ। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, एक साइड में आपको क्रिकेट स्टेडियम भी देखने को मिलेगा। और ये जो ब्रिज है ये काफ़ी अच्छा और बिल्कुल न्यू ब्रिज है, तो आप देख सकते हैं इस पर उतना ज़्यादा ट्रैफिक भी अभी नहीं है, तो ये चीज़ मुझे अच्छी लगी। और मुझे सियालदा से सॉरी सियालदा तक पहुंचने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा, अप्रॉक्स 20 से 25 मिनट में हम पहुंच गए, क्योंकि इवनिंग का टाइम था तो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक नहीं था। और ये आप देख सकते हैं, आई थिंक ये विक्टोरिया मेमोरियल की बिल्डिंग है, if I am not wrong ये विक्टोरिया मेमोरियल ही है, दूर से देखने में तो मुझे वही लग रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं गाइज, मुझे लगता है कि ये जो हावड़ा है वहाँ का पॉश एरिया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं रोड्स, ग्रीनरी और बाकी सारी चीज़ें ना बहुत ही अच्छी थी। और ट्रैफिक भी बिल्कुल कम मिला हमें, तो हम बहुत ही जल्दी पहुँच गए अपने जो स्टेशन हमें पहुँचना था। और शाम का वक्त था तो उतना ज़्यादा ट्रैफिक नहीं था। यहाँ पे आप देख सकते हैं ईडन गार्डन है और ये हमारा क्रिकेट स्टेडियम जहाँ पे हमने कई मैच देखे हैं टीवी पर। आज मैं इस आंखों से अपने सामने से देख रही हूँ, भले ही मैं बाहर से देख पा रही हूँ बट अपने आंखों से देख पा रही हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ईडन गार्डन ऑल गेट्स लिखा हुआ है, यानी गाइज ये ईडन गार्डन जो स्टेडियम है अंदर उसका गेट्स है। और यहाँ पे ट्रैफिक था तो हम दो मिनट रुक गए और लकीली मैंने यहाँ पे शूट कर लिया और मैं बाहर से देख पाई हूँ। होपफुली कभी मुझे मौका लगे तो मैं अंदर से भी मैच ज़रूर देखना चाहूँगी। और बाहर से देखने में ये जितना सुंदर लग रहा है ना, अंदर से तो और भी ज़्यादा खूबसूरत होगा। और यहाँ पे लाइट्स वगैरह देख सकते हैं। और यहाँ पे जितने भी गेट्स थे ना सारे लिखे हुए थे। ये चीज़ मैंने देखी कि आप मुझे नहीं पता कैसे एंट्री करते हैं यहाँ पे, क्या जो चीज़ें हैं, लेकिन हाँ गेट्स वगैरह थी तो मुझे लगा कि यहाँ पे सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज्ड हैं। उसके बाद गाइज़ मैं यहाँ पे लाउंज में पहुँच गई सियालदा रेलवे स्टेशन पे और ये एसी वेटिंग लाउंज है और यहाँ पे पहुँचने के बाद मुझे थोड़ा रिलैक्स फील हुआ, गर्मी बहुत ज़्यादा थी। तो यहाँ पे लाउंज में आने के बाद हम सबसे पहले किए लंच, क्योंकि लंच का टाइम हो चुका था और यहाँ पे लंच में मैंने ऑर्डर किया है वेज थाली, जो कि काफ़ी ज़्यादा टेस्टी थी। और वेज थाली गाइस सानवी का खाना खाने का बिल्कुल मन नहीं हो रहा था, उसका मन हो रहा था कि मैं ममा मैं जूस पी लूँ। तो यहाँ पे शानवी के लिए मैंने ऑर्डर किया था वाटरमेलन जूस। लाउंज के बगल में कैफेटेरिया था तो आपको वहाँ पे सारी चीज़ें मिल रही थी, स्वीट्स और बाकी सारी चीज़ें मिल रही थी। तो यहाँ पे मैंने फ्रेश वाटरमेलन का जूस शानवी के लिए ऑर्डर किया था और यहाँ पे शानवी अपना फ्रेश वाटरमेलन जूस इंजॉय कर रही है। और गाइस लाउंज में ना मसाज चेयर का भी अरेंजमेंट किया हुआ था, तो आनंद यहाँ पे मस्त मसाज ले रहे हैं। दो दिन का सफ़र, लगेज, बाकी सारी चीज़ों की वजह से ना बहुत ही ज़्यादा थकान हो जाती है।
सो गाइस हमारी ट्रेन आ चुकी है और हम सियालदा न्यू दिल्ली राजधानी से जा रहे हैं। दो दिन का इतना लंबा सफ़र और आप देख सकते हैं हालत कैसी हो रखी है, एकदम ख़राब हालत हो रखी है। बस मुझे सोने का मन कर रहा है और मैं ट्रेन में जाते ही सोऊंगी। देखते हैं, होपफुली मैं सो जाऊँ, सो पाती हूँ नहीं पाती हूँ पता नहीं। चलिए फ़िलहाल ट्रेन के अंदर चलते हैं।
फ्रेंड्स यहाँ पे मैं ट्रेन में आके बैठ चुकी हूँ और बिल्कुल कंफर्टेबली मैं बैठ गई, क्योंकि हमारी दोनों सीट्स जो थी वो लोअर सीट्स थी और मुझे लोअर सीट पे बहुत ही ज़्यादा कंफर्ट फील होता है। मैं travel करते वक्त ना मुझे लगता है कि मुझे लोअर सीट ही मिले। और यहाँ पे देखिए डॉग, पुलिस वालों के साथ डॉग आया है, मतलब वो चेकिंग हो रहा है, सिक्योरिटी चेकिंग। और यहाँ पे गाइस हमारी ट्रेन जो है खुल चुकी है, बिल्कुल राइट टाइम पे हमारी ट्रेन खुली, एक मिनट भी लेट नहीं हुई, एक मिनट इधर उधर नहीं हुई। और मैंने ना शानवी को थोड़े से गर्म कपड़े पहना दिए हैं, क्योंकि राजधानी के जो एसी का जो टेम्परेचर है ना बहुत ही चिल्ड रहता है और उसको ठंडी लग रही थी, इसलिए मैंने उसको ऊपर जो है फुल थोड़ा सा वुलन जैसा पहना दिया और नीचे पजामा पहना दिया है। और यहाँ पे आप देखिए हम निकल चुके हैं सियालदा से और हमारी ये सफ़र चार से पाँच घंटे का है, बिल्कुल छोटा सा सफ़र है लेकिन जल्दी से बीत जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं शानवी मस्त आके मोबाइल लेके मोबाइल देख रही है। उसके बाद आ गया हमारा स्नैक्स और स्नैक्स में हमें मिले थे बहुत ही अच्छे से सैंडविचेस, कचौड़ी। कचौड़ी गाइस बहुत ही टेस्टी था। और आप देख सकते हैं चिवड़ा, मीठा और एक इवनिंग अच्छा सा स्नैक मिला और हमने हमारा स्नैक एंजॉय किया। स्नैक्स एंजॉय करने के बाद शानवी तो सो गई और उसके बाद टाइम हो गया थोड़ी देर के बाद डिनर का, तो हमें आठ बजे के करीब डिनर सर्व हो गया था।
और मैं थोड़ी देर लेटी हुई थी। डिनर में हमें रोटी दाल, चावल, सब्ज़ी, पनीर की एक मिक्स वेज सब्ज़ी और दो स्वीट्स वगैरह सर्व किए गए, जो कि बहुत ही अच्छा था। गाइज़ मुझे वंदे भारत से ज़्यादा अच्छा खाना राजधानी का लगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पैकेजिंग और जो सारी चीज़ें हैं ना, खाना बहुत ही यम्मी था और बहुत ही टेस्टी था। लग ही नहीं रहा था कि मतलब ट्रेन का खाना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने जीरा राइस, दाल, पनीर की सब्ज़ी, मिक्स वेज और उसमें एक स्वीट था। इसमें दो गुलाब जामुन थे और अचार, पिकल सारी चीज़ें थी। और खाने खाने के बाद हमारा सफ़र ख़त्म हो जाता है। यहाँ पे मैं गया उतर जाती हूँ और टोटो में बैठ के अपने घर जा रही हूँ और इस vlog को करती हूँ यहीं पे एंड। सो गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट vlog में। घर आने के बाद मेरी बिल्कुल भी हिम्मत नहीं हुई कि मैं vlog की एंडिंग लूँ, इसलिए मैं यहीं पे एंड कर दे रही हूँ। और ये रात के ग्यारह बजे की क्लिप है। तो मिलते हैं नेक्स्ट vlog में। Bye bye.